मैं हूँ Shobha Nandan, सभी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर को मेरी नमस्ते। और आज की हमारी रेसिपी है व्रत में खाई जाने वाली नमकीन। व्रत में खाई जाने वाली नमकीन बनाने के लिए कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डालकर गर्म कर लेते हैं। घी के मीडियम गर्म हो जाने के बाद आधा कप मोटे वाले साबूदाने को घी में डालकर भून लेते हैं। साबूदाने को भूनने के लिए मैंने आधा कप साबूदाना एक साथ डाल दिया है, आप थोड़ा-थोड़ा करके भी भून सकते हैं। साबूदाने को भूनते समय लगातार चलाते रहें जिससे कि साबूदाना चारों तरफ से एक समान भुन जाए। साबूदाने के अच्छी तरह से भुन जाने के बाद जब साबूदाना अच्छी तरह से फूल जाए, कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डालकर फिर से गर्म कर लेते हैं। घी के मीडियम गर्म हो जाने के बाद आधा कप मूंगफली के दानों को घी में डालकर भून लेते हैं। मूंगफली के अच्छी तरह भुन जाने के बाद मूंगफली को कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। मूंगफली को कढ़ाई से निकालने के बाद बचे हुए घी में आठ दस काजू डालकर भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स को भूनते समय गैस का फ्लेम लो पे रखें। गैस का फ्लेम हाई पे रखने से ड्राई फ्रूट्स जल सकते हैं। काजू के लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद काजू को कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेते हैं। बचे हुए घी में अब हम आठ दस बादाम डालकर भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट्स की मात्रा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बादाम को दो मिनट भूनने के बाद कढ़ाई से निकालकर प्लेट में रख लेते हैं। बचे हुए घी में अब हम एक कप मखाने डालकर भून लेते हैं। मखानों को भूनने के लिए ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप कम घी का यूज करना चाहें तो कर सकते हैं। मखाने के अच्छी तरह से भुन जाने और क्रिस्पी हो जाने के बाद मखानों को भी निकालकर प्लेट में रख लेते हैं। मखाने भूनते समय मखाने ने सारा घी एब्जॉर्ब कर लिया था, इसलिए एक चौथाई चम्मच देसी घी डालकर कढ़ाई में फिर से गर्म कर लेते हैं। आप चाहें तो मखाने भूनने से पहले थोड़ा घी कढ़ाई से निकाल सकते हैं, बाद में उसका यूज हरी मिर्च को भूनने में कर सकते हैं। घी के हल्के से गर्म हो जाने के बाद दो मिर्च को बारीक काट कर भून लेते हैं। साथ में हम नमक भी डाल देते हैं। मिर्च के गोल्डन ब्राउन हो जाने तक भून लेते हैं। मिर्च का कलर गोल्डन ब्राउन हो जाने के बाद तल कर रखे हुए ड्राई फ्रूट्स कढ़ाई में डाल देते हैं। अगर आप व्रत में कड़ी पत्ता खाते हैं तो मिर्च के साथ-साथ कड़ी पत्ते को भी डालकर भून लीजिए। नमकीन में एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डालकर मिक्स कर लेते हैं। नमकीन में अगर आप शुगर पाउडर का यूज करना चाहते हैं तो आधा टीस्पून शुगर पाउडर भी डाल लीजिए। सभी Ingredients में नमक और काली मिर्च के अच्छी तरह से मिक्स हो जाने के बाद प्लेट में निकाल लेते हैं। रेसिपी पसंद आने पर रेसिपी को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ-साथ फ्रेंड और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए। रेसिपी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट ज़रूर करें।
नमकीन के अच्छी तरह से ठंडा हो जाने के बाद नमकीन को सर्व कर लीजिए। नमकीन के ठंडा हो जाने के बाद एयर टाइट जार में रखकर नमकीन को आप 10-15 दिन तक आराम से खा सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स की। साबूदाने की नमकीन बनाने से पहले साबूदाने को कड़क धूप में सुखा लें। साबूदाने को भूनते समय गैस का फ्लेम लो पे रखें और घी को मीडियम लो हीट रखें। साबूदाने को तेज घी में भूनने से साबूदाना अंदर से कच्चा रह जाता है। मूंगफली को भूनते समय मूंगफली को तब तक भूनें जब तक कि मूंगफली का कलर चेंज हो जाए। मूंगफली का कलर चेंज हो जाने के साथ-साथ मूंगफली में क्रैक हो जाने के बाद मूंगफली को कढ़ाई से बाहर निकाल लें। मूंगफली में क्रैक आने के बाद मूंगफली एकदम परफेक्ट भुनकर तैयार हो जाती है। मखानों को भूनते समय ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। आप चाहे तो एक चम्मच घी में मखाने को क्रिस्पी हो जाने तक भून सकते हैं। साबूदाना और बाकी के ड्राई फ्रूट्स भूनते समय गैस का फ्लेम लो पे रखें। गैस का फ्लेम हाई पे रखने से साबूदाना अंदर से कच्चा रह सकता है और ड्राई फ्रूट जल सकते हैं।